तो BPSC examination दो प्रकार के student देते हैं एक जो privileged हैं जिनको पहले से पता है family background है और financially भी वो stable है और दूसरे students होते हैं जिनको अब पता चल रहा है है ना वो evolve हो रहे हैं या वो market में जाने अपने किसी friends से उनको पता चला कि अच्छा इस knowledge से हम अधिकारी भी बन सकने हैं तो अब वो सोचते हैं कि यार कौन सा ऐसा subject है जो पढ़ लें या कौन सा में पास degree होनी चाहिए तो इसमें बहुत simple है कोई भी graduate जो appearing हो या फिर passed out वो इस exam को दे सकता है सब्जेक का भी कोई constraint नहीं आप तो GS जो है वो बहुत जाद है इक्विलाइस कर देगा सभी चीजों को तो GS में अगर आपको commerce आपने लिया है तो आपको economics अच्छी है फिर आपको arts और science पढ़ना है science लिया है आपने तो science अच्छी है arts और commerce पढ़ना है तो इस तरह से इसको neutralize कर दिया गया है तो कोई भी aspirant इसको दे सकता है किसी भी विशय का बस आपको graduation की degree होनी चाहिए आपके पास